नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज हो गया 17 सितंबर 2020 दिन गुरुवार। तो चलिए बिहार के 15 फटाफट बड़ी खबरों को जानते हैं, जिसमें हम जानेंगे बिहार में कोरोना अपडेट को लेकर वज्रपात से मरने वालों को 4 लाख की सहायता राशि दी जाएगी। बिहार में किस जगह बारिश और वज्रपात को लेकर हाई अलर्ट जारी किया गया है।
है।
साथ ही जानेंगे नरेंद्र मोदी के द्वारा अठारह सितंबर को किन तीन परियोजनाओं की शुरुआत की जाएगी।
बिहार
बिहार में परीक्षाओं के समाचार को लेकर साथ ही जानेंगे अगर किराएदार से अधिक बिजली बिल लिया जाए तो मकान मालिक पर कार्रवाई भी की जा सकती है।
कर है।
साथ ही बिहार में विधानसभा चुनाव, सरकारी नौकरी, 21 सितंबर से चलने वाले महत्वपूर्ण ट्रेन के बारे में जारी गाइडलाइंस के बारे में, साथ ही जानेंगे बिहार में बिहाटा एयरपोर्ट को जल्द शुरू की जाएगी, बेरोजगारी मुद्दा को लेकर हैप्पीनेस इंडेक्स में बिहार को कौन सा स्थान मिला, बिहार में भूकंप के झटके को लेकर और फिर अंत में सोना चांदी की कीमतों को लेकर भी बात।
है।
तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें और अपनी तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें।
करेंगे।
तो बिहार में कोरोना संक्रमण की संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब तक कोरोना महामारी की संख्या एक लाख बासठ हजार छह सौ बत्तीस पहुंच गई है। बिहार में पिछले 24 घंटों में 1531 मामले सामने आए हैं और पिछले 24 घंटों में 12 लोगों की मौत हो चुकी है। अब तक कुल मरने वालों की संख्या 848 पहुंच गई है। राज्य में अब तक एक लाख अड़तालीस हजार दो सौ संतावन लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 1724 संक्रमित मरीज स्वस्थ हुए हैं। बिहार में कोरोना संक्रमित की स्वस्थ होने की दर बुधवार को बढ़कर इक्यानबे पॉइंट सोलह फीसदी हो गया। पिछले 24 घंटों में संक्रमितों की स्वस्थ होने की दर जीरो पॉइंट टू फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। बिहार के दो जिलों में एक से ज़्यादा कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इनमें पटना में सर्वाधिक 218 नए संक्रमित और सहरसा में 109 नए संक्रमित मिले हैं। बिहार में वज्रपात से मरने वाले के परिजन को सरकार ने तुरंत 4 लाख अनुग्रह अनुदान राशि देने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मरने वालों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करते हुए संबंधित जिला के अधिकारियों से तुरंत सहायता राशि देने का निर्देश दिया है। बिहार के छह जिलों में कल वज्रपात से 15 लोगों की मौत हो गई, जिसमें गोपालगंज में तीन, भोजपुर में तीन, रोहतास जिले में तीन, सारण में दो, कैमूर में दो और वैशाली में दो लोगों की मौत हो गई। सभी मरने वालों के प्रति सीएम नीतीश कुमार ने गहरी संवेदना प्रकट की है। नेपाल की राजधानी काठमांडू में बुधवार को सुबह पाँच बजकर उन्नीस मिनट में भूकंप का जोरदार झटका महसूस किया गया। भूकंप का असर बिहार के कई इलाकों में दिखा। पटना में सभी लोग धरती कांपने से डर गए। कई लोग डर के मारे घर से बाहर निकले। भूकंप के झटके दरभंगा, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी समेत उत्तर बिहार के कई जिलों में महसूस किए गए। बिहार में भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर चार दशमलव नौ थी। भूकंप का केंद्र काठमांडू घाटी था, जहां तीव्रता छह दशमलव जीरो थी।
देश की पहली हैप्पीनेस इंडेक्स के मुताबिक मिजोरम, पंजाब और अंडमान निकोबार तीन सबसे खुशनुमा राज्य है। बड़े राज्यों में पंजाब, गुजरात और तेलंगाना अव्वल है और छोटे राज्यों में मिजोरम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश शीर्ष पर है। बिहार को उसमें पच्चीसवां रैंक मिला है। दूसरे नंबर के राज्य पंजाब से बिहार सिर्फ जीरो दशमलव इक्कीस अंक पीछे है। पंजाब का इंडेक्स तीन दशमलव बावन और बिहार का तीन दशमलव इकतीस है। महागठबंधन बेरोजगार को राज्य के विधानसभा चुनाव में मुख्य मुद्दा बनाने में जुटा है। दोनों मुख्य दल राजद और कांग्रेस के नेता इस मुद्दे पर अपने अपने आंकड़े पेश कर रहे हैं। सत्ता पक्ष को घेरने के लिए तबातोड़ हमला कर रहे हैं। राजद नेता तेजस्वी यादव का भाषण इसी मुद्दे के इर्द गिर्द घूमता है तो जिला स्तरीय कांग्रेस वर्चुअल क्रांति महासम्मेलन में चाहे राष्ट्रीय स्तरीय नेता हो या राज्य स्तरीय, सब बेरोजगारी पर सरकार के जरूर लताड़ रहे हैं। राजद के अनुसार उसके द्वारा बेरोजगार के लिए बनाए गए बेरोजगारी हटाओ पोर्टल पर नौ दिन में ही करीब पाँच लाख युवाओं ने रजिस्ट्रेशन करा लिया। आप उनमें से एक है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। जदयू के राष्ट्रीय महासचिव व सांसद आरसीपी सिंह ने मंगलवार को राज्यसभा में द एयरक्राफ्ट संशोधन बिल 2020 का समर्थन करते हुए पटना में बनने वाले नए एयरपोर्ट का मामला उठाया। उन्होंने कहा कि यह जल्द एक्टिव हो, बिहार के अन्य हिस्सों के एयरपोर्ट को भी प्रभावी बनाया जाए। यह बिल देश की हवाई सेवा में विकास व बेहतर के लिए जरूरी है। इससे मिलने वाली शक्तियों से एयरक्राफ्ट व पैसेंजर की सुरक्षा व सुरक्षा को विशेष रूप से कार्य किया जा सकेगा। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि उन्नीस सौ निन्यानवे में पटना एयरपोर्ट के बिल्कुल पास एक एयरक्राफ्ट दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। फिर बिहटा में एयरपोर्ट के निर्माण की योजना बनी। यह काम जल्द ही पूरा हो। कोरोना काल में यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे 21 सितंबर से 20 जोड़ी क्लोन ट्रेन चलाएगा। मंगलवार को रेल मंत्रालय की ओर से सभी 20 जोड़ी ट्रेनों की लिस्ट जारी कर दी गई है। इसमें राजेंद्र नगर से दिल्ली के बीच चलने वाली संपूर्ण क्रांति भी शामिल है, जिसकी समय चार बजकर पच्चीस मिनट में राजेंद्र नगर से दिल्ली के लिए खुलने का समय रखा गया है, जबकि नई दिल्ली से पटना के लिए सोमवार को दिन के डेढ़ बजे रखा गया है। संपूर्ण क्रांति समेत पूर्व मध्य रेलवे के विभिन्न स्टेशनों से कुल दस क्लोन ट्रेनों का परिचालन होगा, जबकि कुल सोलह दूसरे जोन की ट्रेन बिहार आएंगी या इधर से गुजरेंगी। एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं है। लोजपा की बैठक में फिर एक सौ तैंतालीस सीटों पर चुनाव लड़ने का निर्णय लिया गया है। प्रचलित कहावत है कि नौ दिन चले तो ढाई कोस। लोजपा की राजनीति में कुछ इसी तरह चल रही है। पिछले दिनों लोजपा के संसदीय बोर्ड की बैठक में यह निर्णय लिया गया था कि बिहार विधानसभा चुनाव में एक सौ तैंतालीस सीटों पर पार्टी अपना उम्मीदवार उतारेगी। इसको लेकर बाकायदा सूची तैयार करने का भी आदेश दिया गया। मंगलवार देर रात चिराग ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की थी और एक सौ तैंतालीस सीटों पर उम्मीदवार उतारने की जीत छोड़ दी थी। दोनों के बीच इस बात पर सहमति बनी थी कि एनडीए में साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। इसके बाद बुधवार को दिल्ली में लोजपा के सांसदों और पूर्व सांसद की बैठक हुई और इसमें एक बार फिर से एक सौ तैंतालीस सीटों पर चुनाव लड़ने की बात दोहराई गई है।
तेजस्वी के नीतीश से सत्रह सवाल, नेता विपक्ष की चुनौती, बेरोजगार के मुद्दे पर मुंह नहीं छिपाए मुख्यमंत्री, पूछा सात करोड़ युवाओं के रोजगार के लिए क्या किया। नेता विपक्ष तेजस्वी यादव ने बुधवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से एक बार फिर से लगातार सत्रह सवाल पूछे। तेजस्वी ने चुनाव में बेरोजगारी को मुद्दा बनाया है और नीतीश से पूछा है कि पंद्रह साल में आपने बिहार के सात करोड़ युवाओं के लिए क्या किया, आपके रहते इतनी बेरोजगारी और पलायन कैसे हो गई, जिसके उद्योग धंधे का आपने वादा किया था उसका क्या हुआ। इसके अलावा तेजस्वी ने बिहार में भर्ती परीक्षा पर भी सवाल खड़े किए। उन्होंने पूछा कि नीतीश सरकार नब्बे फीसदी नौकरी आरक्षित करने का प्रावधान करने वाली हमारी डोमिसाइल नीति की मांग स्वीकार क्यों नहीं करती है। उन्होंने मुख्यमंत्री से बिहार में पंद्रह सालों का हिसाब किताब मांगा है। इक्कीस सितंबर से बिहार के साथ साथ पूरे देश में ट्रेनों का परिचालन शुरू हो जाएगा, जिसमें रेल मंत्रालय के द्वारा कुछ गाइडलाइंस जारी किया गया है। अगर आपको रेल में यात्रा करना है तो आपको इन गाइडलाइंस का पालन करना पड़ेगा, जिसमें स्टेशन में प्रवेश केवल कंफर्म टिकट पर ही मिलेगा। यात्रीगण थर्मल स्कैनिंग में मदद के लिए गाड़ी के समय से 90 मिनट पहले स्टेशन पहुंच जाए। स्टेशन पर यात्रियों की थर्मल स्कैनिंग होगी और जिनमें कोरोना के लक्षण नहीं पाए जाएंगे उन्हें ही यात्रा की अनुमति मिलेगी। रेल के डिब्बों में प्रवेश और निकासी द्वार पर हैंड सैनिटाइजर दिया जाएगा। यात्रा के दौरान फेस मास्क पहनना जरूरी है। यात्रा से पहले आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना जरूरी है। ट्रेन में चादर, कंबल और पर्दे उपलब्ध नहीं कराए जाएंगे। यात्रियों को सलाह दी गई है कि वे अपना चादर, कंबल लेकर यात्रा करें। रास्ते में खाने के लिए अपना भोजन लाने की सलाह दी गई है। जितना कम सामान हो लेकर चले। यात्रा के समय ट्रेन में चढ़ते और उतरते समय सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। गंतव्य पर पहुंचने के बाद संबंधित राज्य के नियमों का पालन करना होगा। बिहार लोक सेवा आयोग ने बुधवार को छियासठवीं संयुक्त सिविल परीक्षा भर्ती के लिए आधिकारिक अधिसूचना जारी कर दी है। बिहार लोक सेवा आयोग ने बिहार सरकार के विभिन्न विभागों में विभिन्न पदों के लिए पाँच सौ बासठ रिक्तियां अधिसूचित की है, जिसमें एक सौ उनहत्तर रिक्तियां महिला उम्मीदवार के लिए आरक्षित है। ऑनलाइन पंजीकरण की प्रक्रिया 28 सितंबर से शुरू होगी। आवेदन करने की अंतिम तिथि 20 अक्टूबर है। इच्छुक उम्मीदवार B P S C dot Bihar dot N I C dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बिहार में स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट में कॉमर्स के उम्मीदवार को शामिल नहीं किए जाने के मामले को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से चार सप्ताह में जवाब तलब किया है। पटना हाईकोर्ट के जस्टिस न्यायमूर्ति पार्थ सारथी की एकलपीठ ने बुधवार को मोहम्मद अफरोज और अन्य द्वारा दायर की गई याचिका पर सुनवाई करते हुए बिहार सरकार और बिहार विद्यालय समिति को यह निर्देश दिया है।
आने वाले दिन राज्य के छात्रों के लिए परीक्षा की घड़ी है, मतलब कि पाँच महीने के अंतराल के बाद विश्वविद्यालय ने परीक्षाओं की घोषणा करनी शुरू कर दी है। सितंबर, अक्टूबर व नवंबर तक शेड्यूल जारी भी कर दिया गया है। वहीं दिसंबर व जनवरी में अगले वर्ष व सेमेस्टर की परीक्षाएं होनी है। अगले सत्र को समय पर रखना है तो परीक्षाओं का दौर भी अभी जारी होगा, मतलब अब क्लास कम परीक्षाएं अधिक होगी। आपको बता दें कि इग्नू की परीक्षाएं सत्रह सितंबर से लिया जाएगा। वहीं चौबीस सितंबर तक पीजी फर्स्ट व फोर्थ सेमेस्टर के फॉर्म भरे जाएंगे। बिहार में किराए पर रहने वाले लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। कोई भी मकान मालिक को अपने हिस्से की बिजली किराएदारों को बेचने का अधिकार नहीं है। ऐसा पाए जाने पर बिजली कंपनी उन्हें सकती है। कंपनी के मुताबिक कोई भी उपभोक्ता बिजली का उपयोग केवल अपने लिए ही कर सकते हैं। बिजली बेचने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती है, इसलिए बिना लाइसेंस के यदि कोई मकान मालिक बिजली बेचते हैं तो बिहार विद्युत विनियामक आयोग उन पर कार्रवाई कर सकती है। इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार के बड़ी खबरों के लिए आप हमारे चैनल Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बगल में ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें।